नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। यह एक पत्ता आपकी लीवर, किडनी और हार्ट को 100 सालों तक बीमार नहीं होने देगा। दोस्तों, आज हम आपको पपीते के पत्तों का रस पीने के फायदों के बारे में बताने वाले हैं। पपीते के पत्तों में कई तरह की बीमारियों का इलाज संभव है। पपीते का पत्ता आपकी लीवर, किडनी और हार्ट को अगले 100 सालों तक बीमार नहीं होने देता, उनको इतना ताकतवर, मजबूत बना देता है कि कोई बीमारी उनको छू भी नहीं सकती। दोस्तों, आपने पपीते का सेवन कभी ना कभी तो जरूर किया ही होगा। पपीते को आप सब्जी और फल दोनों ही बोल सकते हैं। पपीता जब कच्चा होता है तो इसे लोग सब्जी बनाकर खाते हैं, वहीं जब पपीता पक जाता है तब इसे फल के रूप में खाया जाता है। आपको शायद पता ना हो कि पके पपीते में सभी फलों से ज्यादा गुण पाए जाते हैं, इसलिए अगर आप नियमित रूप से पपीते का सेवन करते हैं तो आपका शरीर बहुत तरह की बीमारियों से बचा रहता है। पपीता बालों और त्वचा के लिए भी बहुत अधिक फायदेमंद होता है। पपीते का उपयोग सलाद के रूप में भी किया जाता है। तो आइए जानते हैं कि पपीते के क्या-क्या फायदे होते हैं और इसका उपयोग किस-किस तरह से किया जा सकता है। पपीता केवल फल नहीं है, बल्कि यह एक दवाई है, क्योंकि यह पेट से दिल तक बहुत अधिक स्वास्थ्य लाभ पहुंचाता है। पपीता एक ऐसा फल है जो कच्चा और पका हुआ दोनों ही रूप में खाया जाता है। सबसे अच्छी बात यह है कि पपीते में कई तरह के विटामिन मिलते हैं। नियमित रूप से खाने से शरीर में सभी विटामिन की कमी पूरी कर देता है पपीता। बीमार व्यक्ति के लिए यह बहुत अधिक फायदेमंद है। यह आसानी से अवशोषित होकर शरीर को बहुत अधिक फायदा पहुंचाता है। पपीते में पपेन नामक पदार्थ पाया जाता है जो मांसाहार गलाने के काम आता है। भोजन पचाने में भी यह अत्यंत सहायक होता है। पपीता आसानी से हजम होने वाला फल है। पपीता भूख व शक्ति को बढ़ाता है। यह प्लीहा, यकृत, पांडु आदि रोगों को समाप्त करता है। पेट के रोगों को दूर करने के लिए पपीते का सेवन करना बहुत अधिक लाभकारी है। पपीते के सेवन से हमारा पाचन तंत्र सही रहता है और मजबूत बनता है। पपीते का रस अरुचि, अनिद्रा, सिर दर्द, kabaj व दस्त आदि को ठीक करता है। पपीते के रस का सेवन करने से खट्टी डकारें आना बंद हो जाता है। पपीता पेट रोग, हृदय रोग, आंतों की कमजोरी को दूर करता है। पके या कच्चे पपीते की सब्जी बनाकर खाना पेट के लिए बहुत अधिक लाभकारी होता है। इससे पेट के सभी तरह के रोग दूर हो जाते हैं। और यह तो आप भली भांति जानते हैं कि हमारा पेट ही 100 से ज्यादा बीमारियों का कारण बनता है। पपीते के पत्तों के उपयोग से उच्च रक्तचाप में लाभ होता है और हृदय की धड़कन नियमित होती है। तो आइए दोस्तों जानते हैं पपीते के पत्तों के चमत्कारी फायदों के बारे में। पहला, डेंगू। डेंगू के उपचार के लिए पपीते के पत्तों का रस रामबाण की तरह काम करता है और आजकल के मौसम में डेंगू का प्रकोप बहुत अधिक चल रहा है। तो आप भी अगर डेंगू से बचा रहना चाहते हैं तो पपीते के पत्तों का प्रयोग आज से ही शुरू कर दीजिए। पपीते के पत्तों का रस ब्लड में प्लेटलेट्स और आरबीसी को बढ़ाता है, जिससे ब्लड सर्कुलेशन में तेजी से सुधार होता है। कैंसर, कैंसर की रोकथाम में पपीते का पत्ता बहुत अधिक फायदेमंद है। पपीते के पत्तों में एंटी ट्यूमर गुण पाए जाते हैं जो ट्यूमर को बढ़ने से रोकने में सहायक होते हैं। पपीते के पत्तों का रस cervical cancer, breast cancer, prostate cancer और फेफड़ों के कैंसर होने से रोकता है। kabaj, पपीते के पत्तों का रस kabaj दूर करने में भी लाभकारी साबित होता है, क्योंकि यह एक तत्व के रूप में काम करता है जो kabaj की समस्या में एक रामबाण की तरह काम करता है। लीवर, किडनी और हार्ट, पपीते के पत्तों का रस शरीर की इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करते हैं। पपीते के पत्तों में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो कि ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करने और लीवर, किडनी और हार्ट को सही रखने में मदद करते हैं। साथ ही यह हमारे हार्ट को भी स्वस्थ बनाए रखता है। तो दोस्तों, अगर आप भी अपनी किडनी, लीवर, हार्ट की बीमारियों से बचा रहना चाहते हैं तो आज से ही पपीते को अपने डेली जीवन में शामिल कर लीजिए, ताकि आपको कभी भी जीवन में डॉक्टर का मुंह ना देखना पड़े। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।